ये है इस सरवर का ड्रागन है जो मेरे दोस्त ने बहुत मुश्किल से ड्रागन को मार के अप्तेन की है बट ये एक हो चुकी है चोडी और इस चोडी के पीछे है इस सरवर का एक सीक्रेट ओर्गेनाइजेशन एंड मेरे दोस्त को वो एक वापस चाहिए तो इसलिए उसने मुझे कॉंटक्ट किया है हैलो हर्स भाई भाई मैं एक लापता की थर्ड कोपी मैं केलता हूँ वहाँ और्गनाइजेशन है जिन्होंने मेरा ड्रेगनेक चुरा लिया है तुम्हारा ड्रेगनेक? हर्स भाई हमें लगाई था कि वो चोमो आपको जरूर बुलाएगा और हमें ये भी पता ही कि आपको ये ड्रेगनेक चाहिए हाँ चाहिए तो अगर आपको वो ड्रेगनेक चाहिए ओके मैं ये ड्रेगनेक लेके रहूंगा अब मुझे ये इलिगल आइटम्स टूनना होगा बट ये उतना हार्ड नहीं होना चाहिए राइट? वाट दी हैक ये मैं कैसे जमा करूंगा लेकिन जो दोस्त अपने दोस्त को मुसीबत के समय हेल्प नहीं कर सकता है वो कैसा ही दोस्त होगा मैं ये सारे इलिगल आइटम जमा करूंगा क्योंकि मुझे वापस लाना है उसका ट्रागनेक तो यहां पर हमारे जो पहला आइटम है वो है एक नितराइट हो तो हम लग फटा फटा उसे बनाते हैं यार हमारे नेजराइट हो यहां पर बन चुका है हमारे लिष्ट का दूसरा हिटम मतलब बैड्रॉक हमें उसे जमा करना है अब तुम लोग सोच रहो यार बैड्रॉक कैसे जमा करोगे तो देखो बैड्रॉक को पुडाने वर्जिस में जाके बगल में एक उपसीडियन लगाना है कुछ इस तरह एंड उपसीडियन को माइन करना स्टार्ट करना और जैसी उपसीडियन तूटने लगे तो मैं तुरंत बेड्रॉक पर सिफ्ट करना और गेम को डायेट क्लोस करके ऌफसार्वट को रिस्टार्ट करवाने और यहांप सरवाट को रिस्टार्ट करने के लिए मुझे यहां के चैट्म जा की वोलता हूं की सर बलारो हु रहें रिस्टार्ट कुर दोसे ठीक है तो यहां पर हम लोग जॉइन करने वाले हैं प्लीज वहां पर बेड्रॉक हो येस लेट्स गो बेड्रॉक है यहां पर अब गाईज मेरे पास आचुका था बेड्रॉक अब हमाले लिस्ट का थर्ड आइटम है वह है एंड पोर्टल फ्रेम और जैसे ही मैं बेड्रॉक वाली जगह से निकल रहा था मुझे मिला एक स्ट्रॉंग ओल्ड ओके सो यहां पर तो एक स्ट्रॉंग ओल्ड है तो हम लोग फटाफट जल के खोज लेते हैं एंड पोर्टल के फ्रेम कहां पर हैं को यहां पर है एंड पोर्टल फ्रेम्स अफटाफट वह वाला ग्रिच लगा कि यहां से निकाल लेते हैं हम लोग एंड पोर्टल फ्रेम को सो गाइस हमारे पास आचुका है एंड पोर्टल फ्रेम्स अब हमारे लिस्ट में हैं पस एक आइटम एंड वो है एक spawner and अब time बचा है मात्र एक घंटा और एक घंटे गंदर हमें spawner निकालना होगा और spawner को हम लोग कोई glitch से नहीं निकाल सकते क्योंकि यह breakable item है और इसे कुछ भी करेंगे तो यह break हो जाएगा सो इसके लिए हमें बहुत जादर दिमाग लगाना होगा तो मैं जाता हूँ और थोड़े research कर लेता हूँ Google और YouTube पे यहां पे मैंने पूरा YouTube और Google जान माड़ा एंड मेरे पास अभी एक वी वीडियो नहीं आया जिसमें मुझे पता चले spawner हम लोग कैसे सब्सक्राइब कर सकते हैं समय में पूराने वर्जन में जाना होगा बट आयवन आइडिया है तो तुम देख रहो यह है दो spawner और इंदिनों के अंदर का फरक तो तुम्हें पता ही नहीं चल रहा होगा राइट सो इसमें से एक है असली spawner एक है नकली re-textured spawner तो मैं री टेक्षर करने वाला हूँ किसी ब्लॉक को और उसी बंदे को देने वाला हूँ यह री टेक्षर ब्लॉक ब्लॉक करवाने के लिए हमें वो रिशोर्स पेक्षरवर्ड के अंदर डलवाना होगा तो देखो यहां पे एक पब्लिक discord server जिसके उपर है यह developer जो इस server को समालता है and I will tell that server lag हो रहा है यह resource pack डाल दो lag free resource pack है so फटा फट चलते हैं and उसे बोलते है so guys यहाँ पर हमारा retexture resource pack तल चुका है and हमें फटा वट जाके कर्टा करना एक block of lapis so let's go यहाँ पर मेरे पास block of lapis आ चुका है अब हमें फटा फट चल ला है spawn पर and उस secret organization से मिल ला है word है यह लोग let's go so तुम आ गए हाँ मैं आ चुका हूँ यह लोग अपने items okay ठीके यह राथ उम्हारा dragon egg okay it was a perfect deal bye guys उसे पता भी नहीं चला कि यह retexed spawner है और उसने साड़े items का तुसे भी ले लिया and मेरे पास है dragon egg अब मैं अपने दोस्त के पास जाता हूँ and उसे surprise कर ला हूँ इस dragon egg से और भाई कैसे तुझे चाहिए दान dragon egg देख मैं वापस ले आया है अरस भाई मैं भूल गया था कि मैंने एंड वोर के बाद dragon egg ड्यूप कर लिया था सो सब मेरे पास unlimited है what